सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नमस्कार दोस्तों, welcome to SWAD SAFAR AUR ZINDAGI। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी आलू के चटपटे पकोड़े। इसे आलू के भजिया भी बोलते हैं। इसे बनाने के लिए किसी ओकेजन की ज़रूरत नहीं है। जब भी बारिश हुई, भूख लगी तो बस आलू काटे, बेसन घोला और झटपट इसे बना के खा लिया। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक बाउल में बेसन ले रही हूँ। ये तीन बड़े चम्मच बेसन है। अगर कटोरियों से नापूँ तो मैंने आधी कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा बेसन लिया है। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतना आप बेसन ले लीजिए। और मैं यहाँ पर तीन बड़े आलू का बना रही हूँ। इस बेसन में सबसे पहले मैं नमक डालूंगी। इसके साथ मैं इसमें एक चम्मच अजवाइन डालूंगी। अजवाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ज़रूर डालिए। इससे डाइजेशन भी अच्छा रहता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो एक चम्मच भर के मैंने इसमें अजवाइन डाल दिया। इसके साथ मैं इसमें थोड़ी सी हींग डालूंगी। This is also very important. इसके साथ मैंने इसमें सौंफ डाली है। ये आधा चम्मच सौंफ है और आधा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। हम इसे थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे, इसलिए मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाला है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालूंगी। एक साथ इसमें बहुत सारा पानी मत डालिए, थोड़ा थोड़ा डालिए और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। जो हमारा बेसन है वो एकदम स्मूथ होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पानी एक बार में इसमें ऐड मत करिए, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसको डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से फेंटेंगे। अब यहाँ पर मैं अपना जो बेसन है इसमें कोई भी सोडा वगैरह नहीं डाल रही हूँ। कुछ लोग इसमें बेकिंग पाउडर डाल देते हैं, सोडा डाल देते हैं। मैं इस ऐसा कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। फिर भी जो मेरे पकोड़े हैं वो एकदम बढ़िया फूलेंगे, जैसे पूरियाँ फूलती हैं ना, एकदम वैसे ही हमारे भजिया फूले फूले बनेंगे। तो उसकी जो टिप है वो ये है कि मैं जो अपना बेसन फेंट रही हूँ ये बहुत अच्छे से फेंट रही हूँ। एक ही डायरेक्शन में मैं इसको हिला रही हूँ कंटिन्यू। जितने अच्छे से हम इस बेसन को फेंटेंगे हमारा जो बैटर है वो उतना अच्छा बनेगा। ये देखिए इतनी कंसिस्टेंसी इसकी एकदम सही है। अब एक और सीक्रेट टिप है, इसे फेंटने के बाद मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढक्कन ढक के रख दूंगी। तुरंत से इसके पकोड़े हम नहीं बनाएंगे। यहाँ पर मैंने आलू लिए हैं, ये बड़े साइज़ के आलू थे, इसको मैंने थोड़ा सा मोटा और गोल गोल कट कर दिया है। ये तीन आलू थे, इनको मैंने काट लिया था और अच्छी तरीके से धो लिया था और इसका सारा पानी निकाल दिया और कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। अब हम अपने पकोड़े बनाएंगे। इसमें मैं थोड़ा सा धनिया डाल रही हूँ और इसके साथ थोड़ी सी हरी मिर्च डाल रही हूँ। बेसन को रखे हुए पाँच मिनट हो गए थे तो ये अच्छी तरीके से फूल गया है। अब इसको हाथों से एक बार फिर से फेंटूंगी। इसका जो डायरेक्शन है ये हमेशा हमें एक ही तरफ रखना है। अगर हम क्लॉकवाइज कर रहे हैं तो क्लॉकवाइज करिए, अगर एंटी क्लॉकवाइज कर रहे हैं तो वैसे ही करिए। ऊट पटांग टेढ़ा मेढ़ा इसको मत करिए।
अब देखिए ये बेसन एकदम रेडी है। अब मैं इसमें आलू डालूँगी। एक साथ पूरे आलू नहीं डालेंगे, थोड़े-थोड़े डालेंगे। और जो हमारे आलू हैं इसको बेसन में अच्छी तरीके से कोट करना है। ज़रा से भी हमारे आलू जो है वो सूखे नहीं रहने चाहिए। तो इसको पलट पलट के अच्छी तरीके से कोट करेंगे और एक एक करके इसमें तेल में छोड़ देंगे। अब जब मैं ये बेसन वाले पकोड़े इसमें डाल रही हूँ तब तेल एकदम गर्म है, बिल्कुल चटक गरम तेल में हम इसको डालेंगे। और जब मैं ये सारे पकोड़े इसमें छोड़ दूँगी तो गैस की फ्लेम एकदम लो कर देंगे, धीमी आंच में इसे पकने देंगे। पहले तेल एकदम गर्म रहेगा और उसके बाद इसको लो फ्लेम में पकाएंगे। दो से तीन मिनट में ही पक के तैयार हो जाएंगे। और देखिए कितने अच्छे से डालते से फूलने लगे हैं, एकदम मोटे मोटे बड़े बड़े ये हो गए हैं, बढ़िया हो गए, फूल फूल के ऊपर आ रहे हैं। तो ये इसलिए है क्योंकि हमने अपना बेसन बहुत अच्छा बनाया है। ये देखिए पास से मैं आपको दिखा देती हूँ, एकदम फूले फूले चटपटे हमारे पकोड़े बन रहे हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। इसको अच्छी तरीके से पकने देंगे और एक बार इसको जब हम टर्न कर देंगे तब हम फिर से दोबारा से जो अपनी गैस की फ्लेम है इसको तेज़ कर देंगे। ये देखिए पीछे से अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो अब इसको टर्न कर दूंगी और गैस वापस से तेज़ कर दूंगी। एक बार में आपके पैन में, आपकी कढ़ाई में जितने आए उतने सेकिए, बहुत ज़्यादा ओवरफिल मत करिए। और इसको हिलाते हुए मैं अच्छी तरीके से सेक लूँगी। बहुत झटपट से बन जाते हैं, बहुत इजी है इसे बनाना, कोई भी बना सकता है और बहुत टेस्टी ये बनते हैं। जैसे हम ठेलों में देखते हैं ना एकदम बढ़िया वाले आलू के भजिया, जिसे देखते से मुंह में पानी आ जाता है, वही वाले भजिया हमारे घर पर बने हैं। इतने सॉफ्ट हैं, इतने टेस्टी हैं। और क्या लगा इसे बनाने में, पाँच मिनट लगा और ये बन के तैयार हो गए। अल्टी पल्टी करके इसे सेक लेती हूँ और बहुत अच्छा इसमें कलर आ गया है, एकदम गोल्डन हो गए हैं। तो अब इसको टिश्यू पेपर में निकाल लूँगी, जिससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो टिश्यू पेपर में आ जाएगा। फूले फूले बढ़िया पकौड़े हमारे बन गए हैं। आधे आधे करके मैं इसे निकाल लेती हूँ और आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतने आलू ले लीजिए। थोड़े से आलू और थोड़े से बेसन में बहुत सारे बन के ये तैयार हो जाते हैं और तेल बिल्कुल नहीं पीते हैं। तेल हमने टिश्यू पेपर में हटा दिया है जितना हमारा आएगा, तो बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं बने हैं। फटाफट से मैं अपने जो दूसरा बैच है वो भी इसमें डाल दूँगी एक एक करके। और ये वाले भी बढ़िया फूल गए हैं, डालते से ही एकदम फ्लफ़ी हो जाते हैं, फूल के ऊपर आ जाते हैं। तो इसी तरीके से मैं अपने सारे पकोड़े सेक लूँगी।
और गैस का फ्लेम जो है वो लो है। तो बस हमारे जो आलू के बढ़िया चटपटे पकौड़े हैं ये बन के तैयार है। मैं इसे ग्रीन चटनी के साथ सर्व करूँगी। इस चटनी की रेसिपी मेरे चैनल में डली हुई है, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। हमारे जो पकौड़े इतने टेस्टी बने हैं, जो हमारे आलू हैं वो पके तो हैं लेकिन अंदर से क्रंची हैं। इसके लिए हमने जो उसको सेका है ना, सेकने का जो ट्रिक है, नहीं तो इसको तोड़ते से जो आलू है वो दो टुकड़े हो जाता है। ये देखिए आलू नहीं टूटा लेकिन ये पके हैं, इसका मतलब ये नहीं कि ये कच्चे हैं। बहुत टेस्टी हमारे बेसन के पकौड़े बनके तैयार हैं, आप इसे ज़रूर बनाइए।